आखिर वो घटना आखिर वो वाक्य क्या था जिसके माध्यम से लावचे को ज्ञान प्राप्त हुआ लावचे ऐसे संत हुए हैं चाइनी संत हुए हैं जिनोंने मनुस्य जीवन में ऐसे क्रांतिकारी सुत्तर दिये हैं अगर हम उन सुत्रों को जीवन में अपना तो हमारे जीवन की तमाम तरह की समस्याएं दुख चिंताएं पल भर में समाप्त हो जाएंगी उन सुत्रों को भी इन वीडियोज के माध्यम से हम जानते रहेंगे अगर आपको ये वीडियोज अच्छे लगते हैं तो आप इस चैनल के साथ जरूर जुड़ें वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा वो कहानी इस परकार है एक बार लाव से एक पेड़ के नीचे बैठे हुए थे तभी एक पत्ता नीचे गिरता है पत्ता हवा में कभी उपर जाता है कभी नीचे जाता है कभी फिर दाएं जाता है फिर बाएं जाता है उपर जाता है नीचे जाता है इस परकार कुछ समय बाद वो पत्ता नीचे गिर जाता है और उसी समय लावत से एकदम से आतम ज्ञान को प्राप्थ हो जाते हैं उनका ज्ञान सिरफ इतना ही था कि हम अपने आपको छोड़ दें समर्पित कर दें इस संसार में जो कुछ हो रहा है वो प्रकर्तिक नियमों के कारण हो रहा है समय के कारण हो रहा है हम बेवजय हैंकार के कारण, अपने एगो के कारण, करतापन के कारण, जबरदस्ती हम करते रहते हैं, जब तक हम करने वाले हैं, तब तक कुछ होगा नहीं, जब अपने आपको हम परकरती के हवाले कर देते हैं, सरेंडर कर देते हैं, हम घ्यानी बन जाते हैं, जैसे पत्ते ने कोई विरोध नहीं किया, हवा जिस तरप ले गई वो जाता रहा, हवा दाएं ले गई जाता रहा, हवा बाएं ले गई जाता रहा, पत्ते का अपना कोई एहंकार नहीं था, पत्ते का कोई अपना इगो नहीं था, ना कोई करतापन था, आखिर में पत्ता जमीन को पुचा देती है तो यही कहानी जिससे लाव से को ज्ञान प्राप्त हुआ इसमें हमारे लिए सीखने लाइक बात यही है कि हमें परकरती को समर्पन कर देना है समर्पित हो जाना है समर्पित सरीर से नहीं हुआ जाता मन से समर्पन होता है मन से हम सरेंडर कर दें बुद्धी से स्रेंडर नहीं होता है क्योंकि बुद्धी हमेशा रोडे अटकाएगी अगर आप इस कहानी को बुद्धी से सुन रहे हैं तब आपके मन में विचार आएंगे कि ऐसा थोड़ी ना होता है ऐसे ये कोई बात हुई ये तो फेक है तरह तरह के विचार आएंगे आप बुद्धी को हटाना होगा जैसे ही आप भी मैं भी सभी ज्यान को प्राप्त हो जाएंगे तो आज से ही इतना जरूर समझ लें कि बुद्धी से बात बनने वाली है नहीं सिरफ सरेंडर और समर्पन से ही बात बनने वाली है